जीत की खातिर जुनून चाहिए और जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। जीत की खातिर जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। ये आसमां भी आएगा जमी पर, ये आसमां भी आएगा जमी पर, बस आपके इरादों में जीत वाली गूंज चाहिए। नमस्कार साथियों, मैं Rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार pvrstudy में। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग बहुत धमाल मचाने वाले हैं। कैसे? क्योंकि आज पढ़ेंगे एक्सरसाइज 8.2 यानी प्रश्नावली 8.2, प्रश्न संख्या 1 से शुरू करेंगे। सारे प्रश्नों का जवाब ताबड़तोड़ इसमें देते जाएंगे और आप फटाफट देखते जाना। बताओ, तैयार होना सभी? हम्म, तैयार होना? चलो फिर शुरू हो जाओ। इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में मैंने इनके मान निकालने बता दिए थे कि साइन कॉस टेन सेक कॉस, इनका मान कैसे निकालोगे। आज सिर्फ क्वेश्चन करना है। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है बाबू, स्क्रीन पे देखो फटाफट। स्क्रीन पे क्वेश्चन आपको दिख रहा है, कह रहा है इनके मान निकालिए। क्या क्या है? साइन 60 अंश इंटू कॉस 30 अंश और प्लस कॉस 30 के बाद में साइन 30 और कॉस 60, ठीक है, साइन 30 और कॉस 60। ओके डन भाई, नीचे आ जा तू, नीचे आ जा थोड़ा। ओके चलो, साइन 30 और कॉस 60, ओके डन। चलो तो साइन 60 अंश का मान क्या होगा बाबू? हम्म, साइन 60 अंश का मान क्या होगा? जो कॉस 30 अंश का मान होता है वही साइन 60 का मान होता है, रूट तीन अपान दो, है ना, यही होता है क्या? हाँ सही है। तो रूट तीन अपान दो, और साइन 60 का जो होता है ना वही कॉस 30 का होता है, यानी इन दोनों के मान यही होते हैं। ओके, अभी मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में ये पढ़ाया था, अगर तुम्हें नहीं पता इनके मान कैसे निकालते हैं तो आप कमेंट करके बताओ, इंट्रोडक्शन पार्ट मिल जाएगा इसके पहले का, ठीक है। साइन 30 अंश का मान 1/2 होता है और जो साइन 30 होता है वही कॉस 60 होता है। इस तरह से ये बराबर हो गए। इनका वर्गमूल है पहले से, गुणा करोगे बाबू तो ये 3 हो जाएगा, इनका गुणा करोगे 4 हो जाएगा, इनका गुणा करोगे वन अपान फोर हो जाएगा। आपको बहुत अच्छे से पता है, हर हर बराबर है, अंश अंश जुड़ जाएगा। ये फाइनल में फोर अपान फोर हो जाएगा। इन्हें सिंप्लीफाई कर लोगे 1 आ जाएगा। ये क्या हो गया, आंसर हो गया। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मैं इनको मिटाऊं। जल्दी करिए, अब क्वेश्चन मैं इतना मोटा नहीं दिखा पाऊंगा, क्वेश्चन मुझे हल्के हल्के में करके दिखाना पड़ेगा। लिख लीजिए, हो गया डन। कोई सवाल, कोई डाउट, एनी कंप्लेन बताओ। नहीं ना, स्क्रीनशॉट लो। चलो अगला, नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट दिखाओ भाई। अगला पार्ट देखो नीचे क्या कहता है, कह रहा कि, आ, टू टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। क्वेश्चन दिख रहा है स्क्रीन पे ना, तो मैं अब क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, याद रखना। दिख रहा ना तुम्हें भाई? बोलो हाँ, अगर नहीं दिख रहा है तो बोलो नहीं, हमें नहीं दिखाता है, दिखावा फिर से।
दिख रहा है ना? चलो। तो कह रहा है बाबू, क्या कह रहा भाई? कह रहा कि टू टेन हम्म? अरे टू टेन तो बाद में लिखेंगे, पहले हम एक्सरसाइज तो डाल दें। Exercise eight point two tenth N C E R T math, ऐसा ही लिख दो, गोचो नहीं। डन, ओके। समझो मेरे साथी, टू टेन ना, टेन पैंतालीस दिख रहा है ना, टेन पैंतालीस का मान क्या होता है जानते हो? साइन पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है ना, कॉस पैंतालीस का भी एक बटा रूट दो होता है। जब दोनों का बराबर होता भाग देते हैं ना बाबू, तो टेन पैंतालीस का मान एक होता है। और चूंकि टेन पैंतालीस अंश का स्क्वायर है, इसलिए क्या करेंगे हम वन का स्क्वायर कर देंगे। हम सिर्फ मान रख रहे हैं, क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर नीचे दिख रहा है, देख लो। हमने क्या किया, टू को वैसे लिख दिया जो सवाल में है, टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश की जगह पर हमने वन रख दिया, इस तरह से वन का स्क्वायर हो गया। फिर स्क्रीन पर क्वेश्चन देखो, टू टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश के बाद में प्लस का साइन लगा है, तो हम प्लस लगा देंगे। अब लिखा है कॉस स्क्वायर तीस अंश, कॉस तीस अंश का मान अभी मैंने बताया, कई बार बताया तुम्हें, कॉस तीस अंश का मान वही होता है जो साइन साठ का होता है, और ये होते हैं रूट तीन बटा दो। क्या होता है? रूट तीन बटा दो। संयोग से इसका स्क्वायर है तो हम इसका भी यहाँ स्क्वायर कर देंगे। स्क्रीन पर फिर क्वेश्चन देखो नीचे, सबसे साइड में नीचे, प्लस कॉस स्क्वायर तीस के बाद माइनस साठ, सॉरी प्लस कॉस स्क्वायर थर्टी के बाद में माइनस साइन स्क्वायर सिक्सटी है, तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे और साइन तीस अंश का मान क्या होता है, साइन साठ अंश का मान ना, साइन साठ का मान यही होता है अंडर रूट तीन बटा दो, इसका भी स्क्वायर करेंगे। बस इनको हल कर लेना है, जो भी आएगा सिंप्लीफाई करके आपका आंसर आपके सामने है। तो साथ ही इसको हल करेंगे, दो हो जाएगा, ये इसका स्क्वायर करेंगे तीन और नीचे चार, और ये माइनस तीन बटा चार। इसमें किसी को कोई डाउट, एनी क्वेश्चन नहीं ना? देखो ये प्लस में है, ये माइनस में है, दोनों एक समान है सब कुछ, तो इन्हें हम काट सकते हैं, फाइनल में दो आंसर लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये प्लस तीन बटा चार है, ये माइनस का तीन बटा चार है। ये हो गया आंसर। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट करिए, हमारी भी थोपड़ी आनी चाहिए स्क्रीनशॉट में। चलो, अरे भाई फोटो खींचना यार, खींच लिए, अच्छा लग रहा है ना, हम सुबह ही नहाए आज। चलो अगला, इसका तीसरा पार्ट देखो, अगला वाला। ए भाई सही दिखाओ यार, गंदा नहीं, क्वेश्चन तो सही दिखा दो कम से कम। नीचे देखिए, सबसे नीचे क्वेश्चन दिख रहा है, बोलो हाँ। एनसीईआरटी का बुक लियो ना बाबू सभी लोग, कमेंट करके बताते रहना, और हाँ इस क्लास को लाइक करना ना भूलना यार, ये आपकी जिम्मेदारी है, हाँ लाइक जरूर कर देना यार प्लीज़, हाँ, और सब्सक्राइब भी कर लेना, उसमें क्या यार जाए। चलिए मैं क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, सिर्फ मान रखूंगा डायरेक्टली, आप ध्यान से देखना।
क्वेश्चन कह रहा है कॉस पैंतालीस अंश नीचे बटे में सेक तीस अंश प्लस कॉसेक तीस अंश। तो क्या करेंगे बाबू, कॉस पैंतालीस अंश का मान रखेंगे। कॉस पैंतालीस का मान क्या होता है? मैंने अभी अभी बताया था मान निकालना। कॉस पैंतालीस अंश का मान होता है एक बटा रूट दो। नहीं आता मान निकालना तो कमेंट करके बताना, आपको वीडियो लिंक मिल जाएगी इस क्लास के बाद में, ठीक है। सेक तीस अंश का मान, देखो बाबू एक चीज मैं तुम्हें नहीं बताया क्या, शायद साइन का उल्टा कॉसेक होता है, लिख लो, और कॉस का उल्टा सेक होता है, और कॉट का उल्टा, सॉरी टेन का उल्टा कॉट होता है। तो जो साइन तीस का मान होता है ना, उसी से कॉसेक तीस का मान निकलता है, और जो कॉस तीस होता है उससे सेक तीस निकलता है। तो कॉस तीस क्या होता है आपको पता है? मैं बताया हूं, अभी सब बताया हूं। कॉस तीस अंश का मान वही होता है जो साइन साठ अंश का मान होता है, यानी अंडर रूट तीन बटा दो होता है। किसका? कॉस तीस अंश का मान रूट तीन बटा दो होता है। तो सेक का क्या हो जाएगा? रूट तीन बटा दो का उल्टा हो जाएगा बाबू। ये कॉस तीस का होता है ना, कॉस तीस का उल्टा सेक तीस हो जाएगा। उल्टा का मतलब ये दो ऊपर हो जाएगा, ये चाचा नीचे आ जाएंगे बस। समझ में आया ना? ये बुद्धि तुम्हें लगानी पड़ेगी इसमें थोड़ी सी, एकदम छोटी सी बस। तो ये हो जाएगा दो बटा रूट तीन, ठीक है, डन। किसकी जगह पे? किसकी जगह पे? सेक तीस की जगह पे। फिर प्लस का साइन है तो प्लस लगाओगे कॉसेक तीस। भाई कॉसेक तीस का जानते हो क्या होता है? साइन तीस जानते हो? साइन तीस अंश का मान एक बटा दो होता है, तो कॉसेक तीस अंश का मान दो बटा एक होगा। दो बटा एक का मतलब दो, हाँ तो दो बटा एक हो गया। बस यही कहानी हल करनी है आपको, कर लो फटाफट। किसी को कोई डाउट है तो बताइए, मैं बीच बीच में सामने से हट जाता हूं, आप स्क्रीन देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्लियर हो जाती स्क्रीन, ठीक है। और पूरा क्लास एंड तक देखना, बीच में छोड़ के ना जाना राजा। हाँ चलो, एक बटा दो ऐसे का ऐसे ही रहेगा ऊपर जो है, अभी नीचे निपटाएंगे इनको हम सब। आपको तिरछा मिर्छा गुणा करना आता है ना? आता है कि नहीं? वन का मल्टीपल टू में करोगे तो ये टू रहेगा, प्लस थ्री का इसमें करोगे तो ये हो जाएगा टू इंटू अंडर रूट तीन, और ये हो जाएगा अंडर रूट तीन। इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? क्वेश्चन हटा दो स्क्रीन से। अब हमने आपको बताया था बाबू, अगर ऐसा होता है कहीं, अभी अभी बताया था इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में, शायद एक बार मैं फिर से बता दूं तुम्हें, ध्यान से देख लो, इधर इधर देख लो राजा, देख लो बाबू, देख लो देख लो। अगर ए बटा बी और नीचे सी बटा डी कहीं हो जाता है ऐसे चार, तो क्या होता है पता है? ए का गुणा डी में होता है, बी का गुणा सी में होता है, यानी ए का डी में, बी का सी में, याद रखना। तो ऐसी स्थिति यहाँ पे बनी है, ये ए है, ये बी है, ये सी है पूरा, ये डी है, तो ए का गुणा डी में करेंगे। तो भैया हो बाबू हो, कर लो ए का गुणा डी में, ये लो और फिर ए का गुणा डी में हो गया, ये बी है, बी का जगह का गुणा सी में करेंगे, ये ऐसे बनेगा, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? नो डाउट नो टेंशन। चलो आगे बढ़ते हैं खटाखट हम लोग। देखिए यहाँ पर हमें इसका मल्टीपल पूरे में करना है, इसलिए यहाँ कोष्ठक लगाएंगे, नहीं तो ये एक में गुणा हो जाएगा। कोष्ठक जरूर लगाना, ठीक है। अब इसके आगे हल कर लेते हैं, जगह बची है, इसमें कुछ हल वल नहीं होगा। आप अंडर रूट लगा, इसके आगे कुछ होगा नहीं, लेकिन जो हो सकता है लिख देता हूँ। ये अंडर रूट तीन हो जाएगा, वन का मल्टीपल होगा। ये दो का गुणा जब रूट दो में होगा ना बाबू, अंडर रूट टू का गुणा जब इसमें होगा टू में, तो ये two into under root two हो जाएगा। बीच में प्लस इस रूट टू का मल्टीपल जब इसमें होगा, देखो अंडर रूट में जो जो है उसका गुणा हो जाएगा, तो अंडर रूट दो का गुणा अंडर रूट तीन में होगा तो अंडर रूट छः हो जाएगा, लेकिन ये दो ऐसे ही रहेगा जैसे है पहले, ये यही आंसर हो जाएगा। इसमें और आगे कुछ नहीं हो सकता है। कि हो सकता है क्या? सोच के बताओ आप, कुछ हो सकता है क्या? हाँ हो सकता है, ऐसे इसको आंसर नहीं छोड़ा जाएगा, इसके आगे हो सकता है भाई। क्यों छोड़ा नहीं जाएगा, उसका रीजन क्या है? इतना लिख लो, तब मैं इधर मिटाऊंगा फिर बताऊंगा। हो गया? वैसे भी तो ये अलग क्वेश्चन था ना। चलो अभी आंसर नहीं हुआ वो, अभी आगे करेंगे, उसमें परिमेयीकरण करेंगे। एक्चुअली में साथियों उसमें नीचे वर्गमूल का चिन्ह लगा है। हाँ ये तो मैं ऐसे लिख दिया आंसर फर्जी में, अभी आंसर नहीं, अभी इसको हल करेंगे। हाँ इनको क्या करेंगे अब, अब हर का परिमेयीकरण करेंगे। ऐसी स्थिति में क्या करते हैं, हर का परिमेयीकरण करते हैं। उधर जगह नहीं इसलिए वहां हल नहीं हो सकता अब वो। तो यहाँ पे लिखेंगे अंडर रूट तीन अपान में जो भी है लिख लो, दो अंडर रूट दो प्लस दो अंडर रूट छः। हाँ ठीक है, डन। साथियों हर का परिमेयीकरण का मतलब ये पूरा का पूरा जैसे है ऐसे ही लिख लेते हैं, सिर्फ चिन्ह जहाँ पे प्लस है वहाँ पे माइनस या माइनस है तो प्लस कर देते हैं बस। तो ये पूरी कहानी ऐसे ही रहेगी, ये प्लस की जगह यहाँ माइनस हो जाएगा बस, बाकी और कुछ नहीं होगा, सब वैसे रहेगा सेम टू सेम। सबका मल्टीपल करो फटाफट, एक में खटाखट करो जल्दी जल्दी, कर लोगे ना, कोई दिक्कत नहीं। इनका गुणा इसमें कर लो आपस में, देखो कितना आएगा मुझे बताओ, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है इसमें। ए गड़बड़ है, गड़बड़ क्या पता है, जब परिमेयीकरण करते हैं ना बाबू, तो जो हर में रहता है ना इसी से गुणा करते हैं ऊपर नीचे चिन्ह बदल के, मतलब पूरा पूरा भिन्न नहीं लिखते हैं, तो ये पूरा का पूरा यही तो रहेगा।
ये रहेगा। अब हुई ना बात, यानी चिन्ह बदल देते हैं, उसी हर से ही ऊपर नीचे गुणा करते हैं, ठीक है। तो अब इनका इसमें गुणा कर लो भाई, मल्टीपल कर लोगे ना सभी, कोई दिक्कत तो नहीं ना किसी को। अंडर रूट तीन का गुणा जब इसमें करेंगे तो आपको पता ही अंडर रूट छः हो जाएगा, लेकिन ये दो जो आगे लगा है वैसे का वैसे ही लगा रहेगा, ठीक है। तो हम इसका मल्टीपल इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा दो ऐसे लगा रहेगा अंडर रूट छः माइनस ऐसे इधर भी हो जाएगा तो ये बारह हो जाएगा। हाँ ठीक है, कोई दिक्कत इसमें नहीं ना? कोई दिक्कत मुझे लग रहा है कि आप लोग को थोड़ा दिक्कत हो सकती है, हो रहा है? हाँ देखो बताओ, एक बार पूरी कहानी सुन लीजिए, कहीं जाना नहीं। देखो समझो, अगर ईमानदारी समझोगे तो अच्छा रहेगा। साथियों फिर से पूरा बता रहा हूँ, ये यहाँ पे अठारह रहेगा, समझो थोड़ा सा, बताना मुझे। हाँ देखो कैसे, ये आपकी एक नई लाइन है, हाँ ऊपर एक लाइन हल हुई थी, ये नई लाइन थी। हमें रूट तीन का मल्टीपल इसमें करना है, कुछ लोग नहीं समझ रहे हैं उनके लिए बता रहा हूँ। देखो बाबू, जब ऐसे कहीं गुणा होता है ना, तो जो अंडर रूट में है, जैसे ये अंडर रूट में है, ये है, तो इन दोनों का गुणा हो जाता है। तीन का दो में गुणा होगा तो छः होगा, अंडर रूट में ही रहेगा। लेकिन जो ये सामने था ना, ये ऐसे यहाँ लिख दिया जाता है, इसका ये मतलब होता है, इसका गुणा नहीं होता कि ये बारह हो जाएगा, नहीं। ये समझ में आया ना, ये चीज़ है। तो इसी तरह से ये दो इंटू अंडर रूट छः हुआ है, कौन सा हुआ है ये, क्योंकि रूट तीन का गुणा जब दो में हुआ तो ये छः हो गया, ये दो ऐसे का वैसे लिख दिया। इसी तरह से साथियों रूट तीन का मल्टीपल छः में हुआ, तो जब तीन का गुणा छः में हुआ तो ये अठारह हो गया, और ये दो जो था वैसे लिख दिया। नीचे समझना, ये a plus b a minus b, बोलो सूत्र बनता है ना, पता है ना आपको, ए प्लस बी और ए माइनस बी बनता है, तो लगा दीजिए, फिर दिक्कत क्या है। मैं सूत्र लिख के दिखा देता हूँ तुम्हें थोड़ा। इधर कोने पे देखिए मैंने सूत्र लिखा है, इसे देख लीजिए ध्यान से एक बार, एक नज़र। A plus B A minus B का सूत्र होता है A square minus B square, ठीक है। तो इसे समझ लीजिए, ये केवल फार्मूला समझने के लिए मैंने बताया था, ठीक है। जो अभी अभी बीच में जुड़ा है वो समझ ले। क्वेश्चन यहाँ से शुरू हुआ है, मैंने मान जो रखे हैं, एक्सरसाइज 8.2 प्रश्न संख्या पहले का तीसरा पार्ट है, सारे मान रख के मैंने यहाँ तक किया, यहाँ के बाद मैंने यहाँ किया है, ठीक है। यहाँ करने के बाद में, इसको लिखने के बाद में ये लाइन यहाँ चल रही है। ये फार्मूला आप समझ गए तो मैं इसको मिटा दूं जिससे कंफ्यूजन ना हो किसी को बीच में कि हाँ ये क्या लिखा है, ठीक है। तो साथियों नीचे हो जाएगा A square minus B square, यानी इसका होल स्क्वायर, ये ए की जगह पे है ना, और माइनस बी स्क्वायर मतलब इसका होल स्क्वायर। इसमें किसी को दिक्कत नहीं ना, ठीक है, डन। तो ये दो अंडर रूट छः, इसे यहाँ पे याद रखना, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, तो साथ ही मेरे इसमें हम दो कॉमन ले सकते हैं। अगर दो कॉमन लेंगे तो ये ऐसे बचेगा, ठीक है, इसमें से दो निकल जाएगा कॉमन। अब ये दो का होल स्क्वायर चार हो जाएगा और ये दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, दो ना। आप थोड़ा कंफ्यूजन में होंगे कैसे भैया, इसको इतना लिख लो फिर मैं बताता हूँ मिटा के। पहले इतना लिखेंगे यहाँ तक, फिर इसको लिखेंगे, उसके बाद यहाँ से लिखेंगे। जल्दी करो, इतना कर लो फिर मैं मिटा के बताता हूँ। हो गया डन, चलो ठीक है। देखिए जो हमारे साथ में जुड़ेगा स्टेप बाय स्टेप पढ़ेगा बाबू, उसी को समझ में आएगा। अगर आप अभी बीच में जुड़े हो ना तो आप ये क्लास खत्म हो जाएगी तो फिर से क्लास देखना तो समझ में आएगा, या फिर अभी नया क्वेश्चन बताएंगे तब वहां से समझ में आएगा। लेकिन अगर तुम कहो कि हम बीच में जुड़ गए हमें सब समझ में आ जाए तो नहीं समझ में आएगा। इसमें स्टेप बाय स्टेप पढ़ोगे तभी समझ में आएगा, बीच में जुड़ने से नहीं आएगा। चलो समझो, इसकी जगह पे हम पूरा आठ लिख सकते हैं और इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, दो दूना चार छंग चौबीस। अब ये कैसे हुआ जरा समझो। हमने कहा कि इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं बाबू, आठ लिख सकते हैं। ऐसा क्यों? देखो होल स्क्वायर लगा है, ब्रैकेट बंद है, इसका मतलब ये है कि इसका भी स्क्वायर है और इसका भी स्क्वायर है। डिटेल में समझो, ठीक है। तो दो का स्क्वायर चार होगा और दो का स्क्वायर अंडर रूट में है तो इसका भी अंडर रूट चार होगा, बोलो होगा ना। तो ये चार ऐसे ही रहेगा, इसका वर्गमूल होगा तो दो आ जाएगा, फाइनल में आठ होगा। किसी को कोई डाउट है तो बताओ, इसका ही मतलब है। बोलो समझ में आया ना? आया ना? तो जो वर्गमूल के अंदर अगर ऐसा रहता है, कोष्ठक बंद रहता है, तो जो बाहर है उसका तो वर्गमूल सीधा सीधा होता है, वर्गमूल नहीं वर्ग होता है, सॉरी स्क्वायर। तो दो का स्क्वायर चार हो गया। लेकिन जो वर्गमूल के अंदर है अगर उसका भी स्क्वायर लगा है तो उसका स्क्वायर होता तो है लेकिन आधा रह जाता है। यानी अगर हम शॉर्टकट में बात करते तो जो इसका स्क्वायर हुआ चार और इसका दो, चार दूना आठ, इसलिए हमने निकाल लिया, लेकिन डिटेल ये है। समझ गए ना? तो चलें आगे बढ़ें। इसमें किसी को कोई डाउट, बिल्कुल कोई तकलीफ होगी तो बता देना मुझे कि हाँ इसमें बड़ी तकलीफ है मुझे। हम्म, देखो भाई अब क्या करेंगे बाबू समझना, ये जैसे भी है इसे ऐसे ही लिख लेंगे। अंडर रूट ये छः है माइनस अंडर रूट का अठारह, हाँ नीचे क्या करेंगे, इनको घटाएंगे सोलह आएगा, ठीक है। इनको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हैं जरा सोचो और बताओ मुझे, जरा सोचो और बताओ, सोचो बताओ। हम एक काम कर सकते हैं, इनको काट सकते हैं, अभी माइनस आठ आएगा, यानी ये बचेगा अंडर रूट छः माइनस अंडर रूट का अठारह, नीचे माइनस का आठ। लेकिन कभी भी आंसर में माइनस लगा के नहीं छोड़ा जाता है, ये रूल होता है। क्यों होता है, कैसे होता है, इसके बारे में आप अभी पढ़ने लायक नहीं हो, बड़ी क्लास में जाओगे तो बताया जाएगा। तो हम इस माइनस को हटाएंगे, इसके लिए हम माइनस वन से ऊपर नीचे गुणा करेंगे दोनों में, ठीक है। तो माइनस वन से जब ऊपर नीचे गुणा करेंगे बाबू तो ये ऐसे हो जाएगा। डिटेल में बता रहा हूँ, समझते जाना।
डिटेल में बता रहा हूँ, ये लो, ऐसे होगा। तो नीचे का माइनस जो है वो प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस, और इसमें जब गुणा होगा तो ये माइनस का रूट छः हो जाएगा, और ये माइनस वन और ये माइनस प्लस हो जाएगा, यानी अठारह वाला प्लस हो जाएगा, ये छः वाला माइनस हो जाएगा। तो हम प्लस वाला पहले लिखते हैं, इसलिए अठारह वाला पहले लिख देंगे, और ये अंडर रूट छः बाद में लिख देंगे, और ये आठ, ये आपका क्या हो जाएगा, फाइनल में इसका आंसर हो जाएगा। इसके आगे इसमें कुछ भी हल नहीं होगा, ठीक है। ये उत्तर आ गया आपका थर्ड पार्ट। समझ में आया? जो साथी पूरा क्लास देखे थे सिस्टम से उन्हें अच्छे से समझ में आया होगा, और जो बीच बीच में इधर उधर जुड़ा होगा खचर पचर करके उसे नहीं समझ में आया होगा, है ना। अगर कोई डाउट है तो बताओ, कोई डाउट नहीं ना? आगे चलें, चलो ठीक है। तो साथी भाई चलो आगे बढ़ते हैं। इसका अगला पार्ट दिखा दीजिए, चौथा पार्ट। हम्म, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा पार्ट देखिए। सबसे नीचे स्क्रीन पे देखिए, आपको क्वेश्चन दिख रहा है कि नहीं? हाँ या नहीं बताओ, दिख रहा है ना? पढ़िए क्या कहता है। कह रहा है कि साइन तीस प्लस टेन पैंतालीस अंश, इनको जोड़ना है। तो पहले तो मुझे ये बताओ तुम सभी, साइन तीस अंश का मान क्या होगा? फटाफट बोलो, साइन तीस अंश का मान क्या होगा? ये मान बैठ के रटा नहीं जाता है, क्वेश्चन जितना ज़्यादा लगाओगे मान रखने पड़ेंगे बार बार, बिना देखे अगर मान रखोगे तुम तो याद हो जाएगा। अगर तुम कहो कि हम बैठ के रटें साइन तीस साइन तीस साइन तीस, तो चचा याद वाद ना हो एक को फिर, हाँ। तो बैठ के रटना नहीं है, बस कोशिश करते रहना है यार। हाँ, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती। गाते रहो, नाचते रहो, हाँ क्या कमाल का जमाना है। अगर डांस बोलो तो लोग सम्मान से देखते हैं, हाँ कहते हैं भाई फलाने डांसर हैं, लोग सम्मान से देखते हैं। अगर कहते फलानिया नचनिया है, भाई नचनिया, नचनिया तो बड़ा गंदा होते हैं, है ना, होता ना ऐसा। चलो फिलहाल आगे बढ़ते हैं हम लोग। जबकि डांसर का मतलब नचनिया ही होता है, वो हिंदी है वो इंग्लिश है। क्वेश्चन स्क्रीन पे सबको दिख रहा है, नीचे देखो हमारे ये यहाँ दिख रहा ना क्वेश्चन, दिख रहा ना? अरे इधर देखो ऐसे, ए यहाँ दिख रहा ना, ठीक है दिख रहा ना, ठीक है। चलो कहता है साइन तीस अंश प्लस टेन पैंतालीस अंश माइनस कॉसेक साठ अंश। तो बाबू साइन तीस का मान रखो, खटाखट रखो। साइन तीस अंश का मान एक बटा दो, हम क्वेश्चन का लिखे फालतू फर्जी में, प्लस टेन पैंतालीस अंश का मान वन होता है, माइनस कॉसेक तीस अंश का मान कॉसेक साठ अंश है, और जो साइन साठ का होता है उसका उल्टा कॉसेक साठ का होता है, यानी रूट तीन बटा दो का उल्टा होगा। रूट तीन बटा दो का उल्टा मतलब दो बटा रूट तीन, ठीक है। अभी नीचे वाले में भी मान रखने हैं, अभी पूरी कहानी खत्म नहीं हुई है, ठीक है, अभी पूरी कहानी इनकी खत्म नहीं हुई है, समझना।
नीचे बटे में भी तो है, मैंने तो ऊपर वाला सिर्फ लिखा है। सेक तीस अंश का मान रखो। देखो बाबू, जो साइन तीस का मान होता है ना, उससे नहीं मतलब है, जो कॉस तीस का मान होता है उसी का उल्टा सेक तीस का होता है। तो सेक तीस का मान होता है दो बटा रूट तीन। अब ये मान कैसे जानते हैं, इसके लिए आप इसका इंट्रोडक्शन पार्ट देखो। कॉस साठ अंश का मान रखना है एक बटा दो, फिर प्लस है कॉट पैंतालीस अंश का मान रखना है, भाई टेन पैंतालीस कॉट पैंतालीस उसका उल्टा होता है यानी वन। ये मैंने सारे मान रख दिए हैं, ये वन को हम वन अपान वन लिख लेंगे, अच्छा रहेगा। ठीक है, हो गया। इसके नीचे भी वन लिख सकते हैं। अब इनको सिर्फ हल करना है बस, हल करना बहुत आसान है। देखो बताता हूँ, ऊपर में सभी का एलसीएम ले लो, सभी का एलसीएम ले लो, दो का एक का रूट तीन का। तो बाबू जब सबका एलसीएम लोगे तो दो रूट तीन आएगा, ये सबको पता है, इसमें किसी को कोई मुसीबत दिक्कत नहीं। हमने सबकी का एलसीएम ले लिया। अब क्या करेंगे भाई, एलसीएम लेना तुम जानते हो ना, हाँ? एलसीएम में इस हर से भाग करेंगे, जैसे भिन्न का हल करते हैं वैसे ही। तो एलसीएम आया है दो रूट तीन, जब इसमें दो से भाग करोगे तो केवल रूट तीन बचेगा। अरे ऐसे देखो, ये एलसीएम आया ना, एलसीएम में क्या करते हैं, पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे। तो भाग कैसे होता है, ये देखो हो नहीं गया, ये क्या बचा, तीन बचा ना रूट तीन, तो ये क्या बचा बाबू, रूट तीन, रूट तीन बचा ना। अब जो रूट तीन बचा है ना, उसका गुणा करेंगे इसके अंश में, तो अंडर रूट तीन का वन में मल्टीपल होगा अंडर रूट तीन, फिर प्लस का साइन है तो प्लस। इस बात को याद रखना जैसे बता रहा हूँ, जिनको नहीं आता ये भी समझ में ना, वो बेसिक मैथ पहले पढ़ें, जीरो लेवल। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो पहले जीरो लेवल पढ़ो बाबू। हम्म, हर रविवार रात के नौ बजे से pvrstudy Allahabad चैनल पे देखो, एक एक घंटे का लाइव होता है प्रत्येक रविवार। pvrstudy ऐप में जाके बेसिक मैथ ले लो, एक महीना के अंदर सीख जाओ पूरा। ठीक है, चलो अब इसमें इससे नीचे जाऊंगा तो नहीं हो पाएगा। अब दो इंटू अंडर रूट तीन एलसीएम आया था, अब इस एलसीएम में वन से भाग करोगे तो ये पूरा पूरा इतना ही आएगा, क्योंकि वन से भाग देते हैं जिसमें वो उतना ही आता है। तो इस पूरे का इसमें गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा दो अंडर रूट तीन। ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं। माइनस का चिन्ह है, माइनस लगाएंगे। अब अंडर रूट तीन से भाग करेंगे किसमें, इसी वाले में, पूरे में। भाई ये एलसीएम है ना, ये एलसीएम है ना, इसमें रूट तीन से भाग करेंगे। तो रूट तीन से भाग करोगे जब ना चाचा, तो रूट तीन से तीन कट जाएगा, दो आएगा, और दो का दो में गुणा होगा चार आएगा। ये अभी तक जो कहानी हुई सिर्फ ऊपर वाले में हुआ, बीच वाली लाइन अभी मारना बाकी है। हाँ, ये बीच वाली लाइन अब मरी है, मरी नहीं मतलब मैंने खींचा। हाँ ठीक है, अब नीचे वाले में आ जाओ, इसमें इसमें इसमें। हाँ अभी तक हम इसमें इसमें और इसमें थे, समझ रहे हो, इसमें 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 थे। अब हम इसमें इसमें और इसमें हल करेंगे। इन सब का जब एलसीएम लेंगे ए रुक के, इनका भी एलसीएम वही आएगा, लेकिन एलसीएम लिखने के पहले यहाँ जगह छोड़ के एक लाइन तब लिखते हैं। ये दो अंडर रूट तीन एलसीएम आया ना, ठीक है। वही प्रक्रिया इसमें भी करेंगे साथियों, जैसे ऊपर किया, एलसीएम में रूट तीन का भाग करेंगे तो रूट तीन से जब भाग करेंगे इसमें तो दो आएगा, दो का इसमें गुणा करोगे चार आएगा, बीच में प्लस है, ठीक है। दो से भाग करोगे एलसीएम में मतलब इसमें रूट तीन बचेगा, रूट तीन का गुणा करोगे रूट तीन आएगा। इससे भाग करोगे इसमें एक से तो ये क्या बचेगा, दो रूट तीन, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें नहीं ना, नो प्रॉब्लम नो डाउट। चलो लिख लो फटाफट, छाप लो, आगे बढ़ते हैं। अभी इसमें आंसर नहीं हुआ, अभी इसमें कुछ और होने वाला है। कुछ और होने वाला मतलब क्या पता है तुम्हें, बताता हूँ। चलो इतना लिखो, हो गया। अब इसमें क्या करना है आप यहाँ ध्यान दो, ये कट जाएगा दोनों, हाँ कौन कौन, ये कट जाएगा। कैसे कटता है, अगर आपको बेसिक पढ़ा होगा तो मैंने बताया कई बार, ए बटा बी, बी बटा सी वाला जो भी फार्मूला बताया वैसे करोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। समझते चलो यहाँ पे, हाँ देखो जो बचा इसे लिखते हैं, पूरा पूरा इसे ले चलो इधर। देखो ये प्लस का माइनस का चार है, ये प्लस का तीन है, रूट तीन है, अंडर रूट में है इसलिए इनमें कोई रिलेशन नहीं है, तो इसके आगे इसमें कुछ होगा नहीं, ठीक है। तो इनको जैसे भी हैं वैसे ले चल के लिख देंगे। अंडर रूट तीन धन दो अंडर रूट तीन माइनस का चार, नीचे इसमें क्या करेंगे, इनको ऐसे लिख देंगे, फोर प्लस रूट तीन और प्लस दो अंडर रूट तीन, ठीक है, हो गया डन, कोई दिक्कत नहीं ना। अब क्या करेंगे साथियों, इसमें कुछ काम हम कर सकते हैं। वो क्या कर सकते हैं, आपने अगर वर्गमूल वाला पढ़ा होगा तो इसमें कुछ जुड़ जाएगा। कौन कौन जुड़ेगा भाई, हम्म कौन कौन जुड़ेगा जरा बताओ मुझे, बताता हूँ। देखो ये अंडर रूट तीन है, ये भी अंडर रूट तीन है, दोनों वर्गमूल में अंदर में बराबर हैं, इनका गुणांक दो है, इनका वन है, तो गुणांक गुणांक जुड़ जाता है, ठीक है। क्या होगा ये, ये जुड़ जाएगा, तो बाबू ये हो जाएगा आपका, समझते चलना, ये पूरा हल हो गया, इतने बचा है, तो ये हो जाएगा तीन इंटू अंडर रूट तीन। कौन कौन जुड़ा, ये दोनों जुड़ गया, माइनस का चार था, ये चार ऐसे ही लिख जाएगा। अब नीचे देखो दोनों में वर्गमूल समान है, समान है ना, समझना थोड़ा सा समझना बस, ज़्यादा नहीं। ये दोनों में भी वही स्थिति है, इसका भी ये जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर प्लस और ये पूरा हो जाएगा। और चाहे तो हम एक काम करें, इसमें इसको फोर प्लस ऐसा लिखने की बजाय भाई फोर को हम उधर लिख दें, कोई दिक्कत तो नहीं ना। फोर को उधर क्यों लिखेंगे, क्योंकि एक जैसे हो जाएगा, रूट रूट वाला एक दूसरे के ऊपर नीचे और एक वाला उसके नीचे, तो इसलिए इसे हम सीरियल चेंज कर देंगे जिससे हमें हल करने में आसानी हो। आप इसे नहीं करोगे तब भी सही रहेगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ सकता है। ये अब थोड़ा अच्छा लगने लगा।
ठीक है, लिख लीजिए इतना फटाफट। अब क्या करेंगे साथियों, अब इसमें हर का परिमेयीकरण करेंगे, क्योंकि नीचे वर्गमूल में कभी भी आंसर नहीं आता है। जब आंसर फाइनल में आता है तो नीचे से वर्गमूल का चिन्ह हटा दिया जाता है, इसे अशुभ माना जाता है गणित में। हाँ चलो, हर का परिमेयीकरण करने पर आप सबको पता है इसके बारे में परिमेयीकरण क्या होता है। तो ये तीन इंटू अंडर रूट तीन माइनस का चार, ये जैसे भी है ऐसे ही लिख देंगे, धन का चार, ऊपर नीचे जो हर में चिन्ह है उसका चिन्ह पलट के, यानी प्लस का माइनस माइनस का प्लस करके नीचे ऊपर गुणा करेंगे। कर लो मल्टीपल, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। भाई ये दोनों एक समान चिन्ह वाले हैं, ये A plus B A minus B वाला है, ठीक है। तो मल्टीपल तो तुम कर ही लोगे, इसमें कोई दिक्कत है नहीं किसी को, हम्म नहीं ना। तो इनका गुणा जब इसमें करेंगे, भाई है कैलकुलेशन इसमें, कक्षा दस की मैथ है, मैं मान रहा हूँ कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन करना पड़ेगा। ये दोनों चिन्ह समान है, इनमें फार्मूला बन जाएगा आपका रूट तीन, ये तीन रूट तीन माइनस का चार का होल स्क्वायर बनेगा ना, दोनों समान है। और ये क्या बनेगा, A plus B A minus B, ये तुम्हें अच्छे से पता है। तो ये तीन इंटू अंडर रूट तीन, हाँ आ, इसका होल स्क्वायर और माइनस का चार का होल स्क्वायर, ये बन रहा है आपका। इनको हल कर लीजिए आगे ऊपर नीचे ले चल के, इसको इधर साइड मिटा दूं, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो ठीक है, समझना आप, हम्म कोई दिक्कत, एनी प्रॉब्लम, एनी डाउट नहीं ना? चलो ठीक है, समझते चलिए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए एक भी, बिल्कुल टेंशन मत लेना, समझते चलो। अब देखो भाई, इसका सूत्र हम खोलेंगे, सूत्र तुम सबको पता नहीं, मैं दिखा देता हूँ, यहाँ फार्मूला लिख लो, नीचे दिखा रहा हूँ। ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख लो बाबू, ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, ये सूत्र होता है ना, ये तुम सबको पता है, इसमें कोई डाउट नहीं। ये फार्मूला है सिर्फ, ये क्वेश्चन में नहीं है, याद रखना। इसको मैं तुम्हें समझने के लिए लिखा हूँ बस, नहीं तो लोग इसके बाद इसको लिख लें, ऐसा मत करना। ये सूत्र है, याद रखना, सिर्फ और सिर्फ ये क्या है, सूत्र है, इसे याद रहना चाहिए। अब इसी फार्मूला में इसको ओपन करेंगे, ए का स्क्वायर होता है तो ए के स्क्वायर की जगह पर हम तीन रूट तीन का होल स्क्वायर करेंगे, ठीक है। प्लस बी का स्क्वायर होता है तो हमारे में बी की जगह पर चार है, इसलिए हम चार का स्क्वायर करेंगे। माइनस का टू ए बी होता है तो माइनस का टू लिखेंगे, ए की जगह पर ये मान लिखेंगे और बी की जगह पर चार है तो चार लिखेंगे। कोई दिक्कत नहीं किसी को।
कोई डाउट है तो बता देना, बिल्कुल भी हैरान मत होना। हम्म ठीक है, नीचे। अब ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो देखो बाबू यहाँ से समझ लो, अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो आपको पता है ना, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा और रूट तीन का स्क्वायर तीन होता है, फाइनल में सत्ताईस आएगा। कितना आएगा? ट्वेंटी का सेवन आएगा ना, कि नहीं? हाँ ट्वेंटी सेवन आएगा। माइनस चार का होल स्क्वायर करोगे तो सोलह आएगा। आगे बढ़ो भाई, इनका होल स्क्वायर करो फिर वही मिल रहा है। हम्म नौ त्रिक सत्ताईस और धन ये सोलह और माइनस यहाँ देखो दो चौक आठ, आठ हो गया और तीन जो है वो इसमें छुपा रहेगा। ये देखो दो चौक आठ और त्रिक चौबीस, ये हो जाएगा चौबीस अंडर रूट तीन। नीचे क्या हो जाएगा, इसमें से घटा लो भाई। देखो जो परेशान है ना बाबू कि आ नहीं रहा है, ये कक्षा दस की मैथ है। अगर आपको बेसिक नहीं आती ना यार, तो पहले जीरो लेवल सीख लो बाबू, क्योंकि इससे ज़्यादा बेसिक हम इसमें नहीं पढ़ा सकते हैं। ये हाई स्कूल की मैथ आप पढ़ रहे हो, पहले आप जा करके कक्षा छः सात आठ की मैथ पढ़ो अगर ये नहीं समझ में आ रहा है। हम्म समझने की कोशिश करो, मैं बता तो पूरा रहा हूँ, लेकिन जो परेशान है उनके लिए देखो समझो। अब ये दोनों जुड़ेगा, सात छः तेरह के तीन और दो एक तीन एक चार, माइनस ये चौबीस और ये अंडर रूट तीन और ये ग्यारह। इसमें अब और आगे कुछ नहीं हो सकता, कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए ये क्या है आंसर है। जितना गिर सकता था मैंने इसे गिराया, पटका, फेंका, लेकिन लास्ट में यहीं तक गया। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को रोक करके लिखिए, कोई डाउट है तो बताइए। अगला प्रश्न देखेंगे, उसके पहले जो भी साथी अभी अगर हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किए तो pvrstudy को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे देख रहे हैं तो pvrstudy channel को फॉलो कर लें, फेसबुक पे फॉलो होता है। हम्म अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। आ, इसमें अभी कितने प्रश्न हैं भाई? आ, मुझे लग रहा है इसमें पहले वाले में कितना पार्ट था, चार पार्ट तो मैंने करवा दिया, एक और है पांचवा, एक है पार्ट और है पांचवा बस, बाकी लगभग सब हो गया है ना। तो एक पार्ट और है, आप लोग कहो तो मैं करवा दूं, कहो तो घर से कर लेना अच्छा रहेगा। ये होमवर्क कर लेना यार भाई, कर लोगे कि नहीं? जैसे सब करवाए हूँ वैसे इसको होमवर्क कर लेना, कर लोगे ना सभी? मैंने पूरा टाइम दिया था, जो नहीं लिख पाए थे वीडियो को थोड़ा पीछे करें, फिर से ये सब हट जाएगा, हम भी हट जाएंगे, लिख लेंगे। वीडियो पीछे करके लिख लीजिए। इसका पांचवा भाग तुम होमवर्क करोगे। मैंने पाँच में से चार बताए हैं, अब एक तो करो कम से कम, हाँ एक तो करो खुद से ना। चलो ठीक है, क्वेश्चन मैं इसलिए हटा रहा हूँ, बार बार जगह बदल रहा हूँ, जिससे कि तुम्हें अगर नोट वोट कर रहे हो तो दिक्कत ना हो।
ठीक है, हो गया। तो ये होमवर्क कर लोगे ना ये भाग? हाँ चलें आगे। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखिए। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, ध्यान से देखिए और पूरा एंड तक देखना। बहुत ही आसान है साथियों ये। कह रहा है कि सही विकल्प चुनिए, स्क्रीन पे देखिए या फिर कक्षा दस की एनसीईआरटी किताब खोल लीजिए, एक्सरसाइज 8.2। कह रहा है सही विकल्प चुनिए, अपने विकल्प का औचित्य दीजिए, है ना। मतलब नीचे दिए गए जो ऑप्शन है उनमें से आपको जो करेक्ट ऑप्शन है उन्हें सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। और करेक्ट ऑप्शन में से इनका औचित्य देने का मतलब ये है कि इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका कौन सा ऑप्शन सही है ये बताना है, ध्यान देना। इसके देखिए मैं ऑप्शन भी स्क्रीन पर अब आपको दिखा दिया हूँ, नीचे ऑप्शन दिख रहा है ना चार, ए बी सी डी लिखा है ना। तो इनको हल करना है। जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें से ए यानी साइन साठ आएगा, या बी कॉस साठ आएगा, या सी टेन साठ आएगा, या साइन तीस आएगा, ये बताना है। तो चलिए कर लेते हैं, ध्यान से देखना और क्लास को पूरा एंड तक देखना, बहुत ही प्यार से देखना, ठीक है। तो साथ ही मेरे क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये सेकंड का पहला पार्ट है। पहला पार्ट क्या कहता है जरा देखना। आ, कह रहा है टू टेन तीस अंश, क्यों यही कह रहा है ना, टू टेन तीस अंश और वन प्लस टेन स्क्वायर थर्टी, इसको क्या करना है, हल करना है, यानी आपको सारे मान रख देने हैं और निकाल लेना है। अब हम इन सब के मान रख के इनको हल करेंगे और क्वेश्चन स्क्रीन से हटा देंगे, ठीक है। जब ये हल हो जाएगा तो क्वेश्चन आपको फिर से दिखाया जाएगा। चलिए हल करते हैं, ध्यान दीजिए साथ ही मेरे। टेन तीस अंश का मान आपको सबको पता है, टेन तीस अंश का मान एक बटा रूट तीन होता है, होता है ना। ये मैंने रख दिया टेन तीस, नीचे वन है, वन प्लस ये टेन स्क्वायर तीस है, तो टेन तीस का मान जो है उसको रख के उसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, देखना आगे देखना, बस बिल्कुल टेंशन मत लेना आप एक भी पैसे का। हाँ चलो अब क्या करेंगे जरा समझते जाओ। इनका ऊपर मल्टीपल कर लेंगे तो ये दो बटा अंडर रूट क्या बनेगा, एक बटा रूट तीन बन जाएगा ना। ऊपर मल्टीपल करके देखो, दो बटा रूट तीन, ठीक है। नीचे का देखना ये वन का वन ही रहेगा, प्लस इसका स्क्वायर का मतलब है एक बटा तीन। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। अब नीचे वन, इतना कर लोगे, इसके बाद यहाँ आ जाना इधर साइड में। साथियों इसको ऐसे ही लिख देंगे दो बटा रूट तीन जो जैसे है, इसमें कुछ नहीं करना है, इनका क्रॉस मल्टीपल करो तो ये हो जाएगा तीन एक कम तीन और वन वन जा वन, यानी ये हो जाएगा नीचे क्या, तीन प्लस वन और नीचे तीन एक कम तीन, ठीक है। हल कर लीजिए, दो बटा अंडर रूट तीन, नीचे ये हो जाएगा तीन एक चार बटा तीन, इसमें कोई दिक्कत नहीं, नहीं ना, ऊपर का ऊपर गुणा नीचे का नीचे, ये अच्छे से जानते हो तुम। हम्म, इसमें कुछ कटे पिटेगा, बिल्कुल इसमें कट सकता है, आप देखो तो रूट तीन रूट तीन कट जाएगा, लेकिन आप कहोगे रूट तीन कहाँ आया, अभी देखो, देखते चलो, ठीक है। तो दो का गुणा तीन में होगा, अंडर रूट तीन का गुणा चार में होगा, समझते चलो भाई, ये कट जाएगा, दो आएगा। फाइनल में आगे जगह है तो मैं इधर कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं घेरा था जो मिटा देता हूँ, इसका काम खत्म हो गया, आप समझ गए मैं जो कहना चाहता था। हाँ ठीक है, तो ऊपर तीन बचा है, नीचे दो इंटू अंडर रूट तीन बचा है, क्यों, यही तो बचा है ना, तो ठीक है, ऊपर तीन बचा है, नीचे दो अंडर रूट तीन बचा है, कोई दिक्कत इतने में नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे समझो बाबू, थोड़ा सा आप लोग समझो, थोड़ा सा ये समझना है कि हम अंडर रूट नीचे लगा के आंसर नहीं लिख सकते हैं, हमेशा इसका परिमेयीकरण करके वर्गमूल हटा दिया जाता है। तो अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन हम लिख सकते हैं, कहाँ, तीन की जगह पे, तुम्हें पता है कि नहीं। देखो यहाँ समझो, ये अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन का मतलब होता है अंडर रूट नौ, होता है कि नहीं। और भाई साहब नौ का वर्गमूल तीन होता ना बाबू, होता है ना। अब बोलो मुझे, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ या नहीं, हाँ या नहीं बोलो, फटाफट बोलो, क्या मैं तीन को अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ ना, सिंपल सा है, वेरी सिंपल है। तो लिख लो चचा ना, लिख लो, दिक्कत क्या है। इसको मैंने क्या किया, ऐसे लिख लिया, ये दो अंडर रूट तीन। अब ये क्या होगा, कट जाएगा, क्या कट जाएगा, काट के देखो कुछ कटेगा कि नहीं इसमें से, कट जाएगा क्या, ये रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा, अंडर रूट तीन बटा दो बचेगा। अंडर रूट तीन किसका मान है, अंडर रूट तीन बटा दो वास्तव में ये किसका मान है ये बताओ। अंडर रूट तीन बटा दो किसका मान है त्रिकोणमितीय अनुपात में, अरे साइन तीस का है कि पैंतालीस का है कि कॉस का है, किसका है बोलो भाई। रूट तीन बटा दो साइन साठ का मान है और कॉस तीस का मान है। अब ऑप्शन में देखेंगे साइन कॉस साठ दिया है कि साइन तीस दिया है, जो ऑप्शन में दिया होगा वही हो गया। हाँ चलो क्वेश्चन देखो, स्क्रीन पे दिखाओ भाई क्वेश्चन, एक मिनट रुकना, क्वेश्चन अगला दिखाओ जो है, देखो दूसरा क्वेश्चन दिख रहा है, ऑप्शन देखो इधर साइड में, ऑप्शन देखो, हमें मत देखो, ऑप्शन देखो बस। साइन साठ है ऑप्शन में, कॉस तीस कहीं नहीं है, कॉस साठ है, कॉस साठ का मान तो होता नहीं है, यानी साइन साठ इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्या हो जाएगा? साइन साठ, बोलो हो जाएगा कि नहीं? क्या हो जाएगा बाबू? साइन साठ हो जाएगा, यानी हम कह सकते हैं बराबर क्या? साइन साठ, यानी ये साइन साठ का मान है रूट तीन बटा दो। ठीक है, तो हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर ए सही था। कौन सही था? ए सही था। ये इसका औचित्य हो गया जो ये औचित्य पूछा था। ठीक है, कोई डाउट किसी को, कोई परेशानी नहीं ना? कोई सवाल तो बताओ, निसंकोच बताओ। हो गया, आगे बढ़े। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखना। हम्म, अगला क्वेश्चन पे चलें। ठीक है भाई, अगला देखो, इसको हटा देता हूँ, लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए। मैं स्क्रीन कुछ सेकंड के लिए खाली छोड़ दे रहा हूँ, जल्दी करिए फटाफट। डन। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसका अगला पार्ट देखो, इसमें कई पार्ट है। दूसरा पार्ट का क्वेश्चन देखिए, स्क्रीन पर आपके सामने है, क्या कह रहा है जरा ध्यान से देखना। इसमें भी वही करना है जैसे पहले में करना था। साथी मेरे चार ऑप्शन दिए गए हैं। कक्षा दस की एनसीईआरटी आप पढ़ रहे हैं, मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 8.2, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। फर्स्ट का ये फर्स्ट नहीं सॉरी सेकंड है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सेकंड का सेकंड पार्ट है। कह रहा है वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस। हाँ ये क्वेश्चन दिया बाबू, मैं एक बार लिख भी देता हूँ क्वेश्चन, आप लोगों को परेशानी है तो। वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस और नीचे दिया है वन प्लस ये टेन स्क्वायर पैंतालीस। इसको हल करना है और नीचे जो ऑप्शन दिए हैं, पहला ऑप्शन ए है टेन नब्बे, बी है वन, सी है टेन साइन पैंतालीस और डी है जीरो। आप लोग मुझे बताओ इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है, जरा सोच के बताओ एक बार। चलो फटाफट देखते हैं, बहुत आसान है मेरे भाई। टेन पैंतालीस अंश का मान वन होता है, यानी वन का होल स्क्वायर हो जाएगा। नीचे वन प्लस टेन पैंतालीस यानी वही फिर से वन का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है, डोंट वरी. ये one minus one upon one plus one, इसमें भी किसी को कोई मुसीबत नहीं। वन से वन जाएगा जीरो, वन वन जुड़ेगा दो, ठीक है, फाइनल में जीरो आएगा। आपको पता है इसमें ऑप्शन डी जीरो दिया है ना, यानी हम कह सकते हैं हमारा ऑप्शन डी करेक्ट है। कौन सा है? डी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, वीडियो को रोक करके आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इसका तीसरा पार्ट देखिए, कक्षा दस एनसीईआरटी गणित एक्सरसाइज 8.2 प्रश्नावली 8.2 प्रश्न संख्या दो, दो का दूसरा भाग हो गया, तीसरा भाग देखिए। तीसरा भाग क्या कह रहा है, देखो स्क्रीन पे लिखा है, ध्यान दीजिए।
कह रहा है साइन टू ए बराबर टू साइन ए, तब सत्य होता है जबकि ए बराबर है किसके, जीरो के या तीस डिग्री के या पैंतालीस डिग्री के या साठ डिग्री के। इस तरह के प्रश्नों को साथ ही मेरे ऑप्शन से हल किया जाता है, मतलब जो ऑप्शन दिया है उसकी सहायता से हल किया जाता है। ठीक है, तो चलिए कर लेते हैं, दिक्कत कोई नहीं है। ऑप्शन से कैसे हल करेंगे भाई जरा समझना। इसमें कह रहा है कि जो साइन टू ए है ना, वो साइन, आ, वो टू साइन ए के बराबर है, लेकिन कब बराबर है, किसके लिए बराबर है, सबके लिए तो बराबर होगा नहीं, ये हमें खोजना है। तो चलिए देख लेते हैं फिर काहे को दिक्कत। तीसरा पार्ट देख लो, साइन टू ए इक्वल क्या है, टू साइन ए। समझना भाई, बहुत ही प्यार से समझना बाबू। हाँ चलो ऑप्शन नंबर ए से, ठीक है, यहाँ पे हम लिख लेंगे, चाहे तो लिख लो, पहला जीरो से, मतलब जीरो रखेंगे, या फिर ऐसे ब्रैकेट में ये भी लिख सकते हो ए बराबर जीरो रखने पर, मतलब हमें ये देखना है कि किस कोण पर ये दोनों इस तरह से बराबर हो सकते हैं। ठीक है, तो ये चेक करना है। तो जहां जहां पर ए है वहां वहां पर हम क्या रखेंगे भाई, वहां वहां पे रखेंगे जीरो। तो रख लो बाबू, तो ये हो जाएगा sine two A, two A का मतलब दो गुणा जीरो, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं, इक्वल टू साइन ए, ए की जगह पर जीरो, यानी साइन कितना जीरो। ठीक है, हम कह सकते हैं कि साइन जीरो का मान आपको यहाँ पर एक प्रकार से बताना है जैसे। ठीक है, तो टू का मल्टीपल जीरो में तो ये हो जाएगा साइन शून्य और ये हो जाएगा टू साइन शून्य। हाँ, साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है, आप सबको पता है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है, इधर टू ऐसे रहेगा, इस साइन जीरो का मान भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, फाइनल में जीरो बराबर जीरो, यानी दोनों बराबर है, दोनों बराबर है तो हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर ए सही है। इन परिस्थितियों के लिए ऑप्शन नंबर ए सही है, यानी जीरो डिग्री के कोण पर साइन टू ए बराबर टू साइन ए हो सकता है। लेकिन आप कहोगे इसमें तो कुछ हल नहीं निकला, आप तो एक के ऑप्शन लेके बता दिया सही है, दूसरा नहीं सही है, तीसरा भी नहीं सही है, करके देख लो, सब सही नहीं है, सिर्फ एक ही सही है। चलो दूसरा भी करके दिखा देता हूं, लिख लीजिए ऑप्शन नंबर आपका ए फिलहाल करेक्ट हो गया, ये सही है, इसमें चार ऑप्शन है ना। चलो हम एक और करके दिखा देते हैं, बी तीस रख के देखते हैं क्या ऐसा होता है। चलो वो भी करके मैं आपको दिखा देता हूं। हाँ, ऑप्शन नंबर बी से ध्यान देना, बहुत ही गौर से देखना, लेकिन ये जबकि होगा नहीं, आंसर आ गया, लेकिन आपको थोड़ा सा डाउट ना रहे इसलिए हमें इसको भी करना पड़ रहा है। तो लिख लो चाहे तो ऐसे बी तीस से, मतलब हम क्या करेंगे यहाँ पर एक जगह पे तीस रखेंगे, ठीक है? तो ये हो जाएगा बाबू साइन टू इंटू ए की जगह पर तीस इक्वल टू साइन ए की जगह पर तीस। हम सबको पता है इनका मल्टीपल होगा तो साइन साठ हो जाएगा, इक्वल ये टू साइन तीस, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। साइन साठ अंश का मान आप सबको पता है, विश्वविख्यात है अंडर रूट तीन बटा दो, ये दो गुणा साइन तीस अंश का मान होता बाबू एक बटा दो, ये तुम सबको पता है, ये कट जाएगा, रूट तीन बटा दो बराबर एक आएगा। क्या ये बराबर है? अरे बोलो बराबर है? ये नहीं बराबर है, ऐसे लिख दोगे, इसलिए क्या है बी नंबर ऑप्शन नहीं हो सकता है, क्योंकि बराबर नहीं आएगा। ऐसे तुम दूसरा रख के देख लो, इसमें जो चार ऑप्शन है, पैंतालीस रख लो, नब्बे रख लो, सब में नहीं होगा, किसी में नहीं होगा, सिर्फ जीरो पे बराबर होगा, ऐसा नहीं तो बराबर नहीं होगा। ठीक है, कोई डाउट है तो बता दो। ये आपका हो गया थर्ड पार्ट। इसमें का एक और पार्ट है वो भी देख लो। चौथा पार्ट देखो, स्क्रीन पे दिख रहा है ना, स्क्रीन शॉट ले लो फटाफट। अगला पार्ट भी ऐसे ही करना बाबू, फटाफट ऐसे कर लो। इसमें कितने पार्ट हैं टोटल? चार ही पार्ट हैं, ठीक है, चार ही पार्ट हैं। चलो हो गया। क्वेश्चन पढ़िए, चौथा पार्ट में क्या कह रहा है। इसमें भी ऐसे ही करना है, ऑप्शन आपको चार दिए गए हैं, वही जो इसमें दिए गए थे, इनको भी सिंपल में ऐसे रखना है और सिंपल में कर लेना है। ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो नो प्रॉब्लम। कह रहा है टू टेन तीस अपान वन माइनस टेन क्या स्क्वायर तीस, यही करना है ना भाई, कर लो। टू इंटू टेन तीस, टेन तीस का मान रख लो, बहुत आसान है। अब इसको भी बताऊं क्या, हम्म बता ही देता हूं, चलो काहे को। आ, ये है ना टू टेन तीस, नीचे क्या है साथी वन माइनस टेन स्क्वायर तीस। देखो थोड़ा अपना भी बुद्धि लगाओ, ये नहीं कि मैं लिखता जाऊं तुम छापते जाओ, हाँ थोड़ा अपना भी बुद्धि लगाओ। चलो टू इंटू टेन तीस अंश का मान होता है वन अपान रूट तीन, ये तुम्हें याद रहना चाहिए मान, मैं बार बार पढ़ाता हूं इसलिए हमें याद हो गया, बाकी इसको बैठ के हम रटे नहीं है। ठीक है, वन माइनस टेन तीस अंश का मान वन अपान रूट तीन और इसका स्क्वायर है इसलिए इसका स्क्वायर। ठीक है, अब नीचे आ जाओ, इधर साइड में हल करेंगे, याद रखना वहां के बाद यहाँ। ठीक है, तो ये हो जाएगा दो बटा अंडर रूट तीन, क्योंकि ये गुणा होगा इसमें, नीचे वन माइनस वन अपान तीन, क्योंकि इसका होल स्क्वायर होगा, आप जानते हो बेसिक कितना आपको आता है। नीचे दिख रहा है ये दो बटा अंडर रूट तीन, साथ ही मेरे इसका गुणा होगा तीन माइनस वन अपान तीन। भिन्न हल करना तुम्हें आता है, इतना बच्चा तो हो नहीं तुम, हाँ तो ये हो जाएगा दो बटा अंडर रूट तीन, और ये क्या हो जाएगा ये घटेगा तो दो बटा तीन आएगा। ए बी सी डी वाला रूल तुम्हें पता है, बाहर का बाहर गुणा और अंदर का अंदर गुणा, है ना बाबू? तो ये दो का गुणा तीन में और अंडर रूट तीन का गुणा दो में, ये कट गया दो से दो। क्या बचा? क्या बचा भाई? तीन बटा अंडर रूट तीन बचा ना, कर लो। तीन बटा अंडर रूट तीन बचा। मैंने कहा कि अंडर रूट में कभी भी आंसर नहीं छोड़ते हैं तो हर ऊपर क्या करेंगे? हम तीन को ऐसा लिख सकते हैं, अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन। बोलो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत किसी को? नहीं ना, ऐसा लिख सकता हूँ तीन को ना तो ये रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा, फाइनल में अंडर रूट तीन बचेगा। अंडर रूट तीन अगर दिए गए ऑप्शन देखो तो टेन साठ अंश का मान होता है। होता है क्या? बताओ सोच के। हाँ, इसमें देख लो किसका होता है, बताओ। होता है ना, तो आप कह सकते हो क्या ये टेन साठ, क्या है टेन साठ अंश। अगर ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी सही है। कौन सा सही है? सी नंबर। इस तरह से साथी मेरे आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड का सारा पार्ट हो गया है ना। कुछ भी डाउट है तो बताओ निसंकोच। देखिए क्वेश्चन बहुत सारे हैं, करने पड़ेंगे तो टाइम तो लगेगा थोड़ा बहुत। मैं सामने से डोलता रहता हूं जिससे जो बच्चा पीछे वाला लिख रहा है वो उसे देख सके, फिर मैं इधर आ गया, इधर वाला भी वो देख सके। एक जगह में कभी भी जाम नहीं होता हूँ, मैं हल हटता रहता हूँ, हिलता रहता हूँ जिसे तुम लिख सको। वैसे अब मैं कुछ छुपाया नहीं हूँ। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मुझे भी आना चाहिए, फोटो मेरी भी ले लो बाबू, ले लो भैया, कोई फोटो तो नहीं खींचता मेरी, ले लो ना, चलो। अरे मतलब स्क्रीनशॉट लोगे तो मैं आ जाऊंगा उसमें, ऐसे नीचे हाथ करके चलो। अब मैं लड़कियों की तरह ऐसे तो नहीं करूंगा, हाँ चलो हो गया। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन डन हो गया। सभी साथी अगला क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे और pvrstudy फेसबुक पेज को जरूर फॉलो करेंगे, क्योंकि फेसबुक पर मैं सारी क्लासेस सिस्टम से दो-दो घंटे की देने वाला हूं बहुत जल्दी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पे देखते हैं, बहुत ध्यान से देखना, जाना नहीं कहीं। चलो।